पश्चिम बंगाल के छोटे से हिस्से संदेशखाली से पूरे देश की सियासत का पारा इस वक्त हाई है। टीएमसी के शेख शाहजहां के काले साम्राज्य को बेपर्दा करने वाली संदेशखाली की महिलाओं से जुड़े इस मुद्दे पर ममता दीदी और उनकी पार्टी चौतरफा घिरती नजर आ रही है। आज प्रधानमंत्री मोदी पश्चिम बंगाल के दौरे पर थे। यहां संदेशखाली को लेकर PM Modi, CM Mamta और टीएमसी पर जमकर बरसे।
माटी, मानुष, ये इसके ढोल पिटने वाली टीएमसी ने संदेशखाली की बहनों के साथ जो किया है वो देखकर पूरा देश दुखी है, आक्रोशित है। और मैं कह सकता हूं कि राजा राम मोहन राय की आत्मा आज जहां भी होगी, इन लोगों के इन कारनामों के लेकर के अत्यंत दुखी हुई होगी।
PM Modi ने आरामबाग से संदेशखाली पर जो संदेश पूरे देश को दिया, उसी का दूसरा रूप दिल्ली में बंगाल भवन के बाहर देखने को मिला, जहां बीजेपी ने इस मुद्दे पर ममता सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया।
पश्चिम बंगाल के संदेशखाली में जहाँ महिला मुख्यमंत्री है, उस महिला मुख्यमंत्री की नाक के नीचे, उस महिला मुख्यमंत्री की नाक के नीचे महिलाओं के साथ अत्याचार होता है, बलात्कार होता है और उस मुख्यमंत्री के पॉलिटिकल कार्यालय में होता है और वो उस बात को दबाने का प्रयास करती है, चीज़ों को छुपाने का प्रयास करती है। वो जो अभियुक्त है शाहजहां, वो गिरफ्तार जरूर हुआ है, न्यायालय के हस्तक्षेप के बाद हुआ है, लेकिन वहाँ की सरकार क्या कर रही थी? उसने उसको आश्रय दिया, संरक्षण दिया, उसको बचाने का काम किया। तो ऐसे मुख्यमंत्री को रहने का अधिकार नहीं है। ममता बनर्जी को तुरंत इस्तीफा देना चाहिए।
संदेशखाली का मुद्दा लोकसभा चुनाव से पहले टीएमसी के गले की फांस बन चुका है। खबर ये भी है कि प्रधानमंत्री खुद जाकर संदेशखाली की पीड़ित महिलाओं से मुलाकात भी कर सकते हैं। ऐसे में टीएमसी के लिए खुद को डिफेंड कर पाना मुश्किल हो रहा है। आज पार्टी को उस वक्त एक और झटका लगा जब नेता कुणाल घोष ने बागी तेवर अपनाते हुए राज्य महासचिव और प्रवक्ता का पद छोड़ दिया। साथ ही ट्विटर पर भी अपनी पहचान उन्होंने बदल ली। उन्होंने लिखा कि मैं सिस्टम में फिट नहीं बैठ रहा हूं, मैं एक टीम का सिपाही बनकर रहूंगा। संदेशखाली की पीड़ित महिलाएं एक तरफ शाहजहां शेख के लिए फांसी की मांग कर रही हैं, जबकि दूसरी तरफ छह साल के लिए पार्टी से शाहजहां शेख को निलंबित करके टीएमसी अपनी पीठ थपथपा रही है। मामला वार पलटवार की सियासत से भी आगे बढ़ चुका है, लिहाजा अब चुनावी नतीजों पर इसका कितना असर होता है, ये देखने वाली बात होगी।